Hello friends, welcome to all. आज मैं आपके जो वीडियो लेकर आ रहा हूँ, देखिए बात करेंगे धुरंधर Stocks के। आज यानी कि 28 जुलाई 2020 को Q1 के नतीजे आपके सामने आए हैं, हैरान करने वाले नतीजे। तो कौन कौन से ये Stocks हैं, कैसे नतीजे रहे, उन सारी बातों पर फोकस करते हैं छोटे से वीडियो में। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और technical analysis के लिए आप मेंबरशिप ज्वाइन कर सकते हो ज्वाइन बटन पर क्लिक करके। और लेटेस्ट अपडेट के लिए आप टेलीग्राम भी ज्वाइन कर सकते हो। और टेलीग्राम का हमारा जो पब्लिक ग्रुप है उसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी आपको दिया हुआ है। अब सीधे आपको लेके चल रहे हैं रिजल्ट्स की तरफ, जरा ध्यान दीजिए। स्टार्ट करेंगे आज की डेट में नेस्ले इंडिया का रिजल्ट आया था पाँच बजे के आसपास। नेक्स्ट डे नेस्ले जो है एक जबरदस्त एफएमसीजी कंपनी है, हर कोई जानता है इसको, बहुत ही बढ़िया कंपनी मैं कहूंगा। और आज की डेट में जो नतीजे रहे हैं जरा उसके ऊपर फोकस करते हैं नेस्ले के। नेस्ले के नतीजे कुछ इस तरीके से हैं। क्वार्टरली रिजल्ट्स पिछले साल जून क्वार्टर, इस साल जून क्वार्टर का कंपैरिजन करेंगे, सारे नंबर्स जो हैं वो मिलियंस में आपको देखने को मिल रहे हैं और ये कंसोलिडेटेड रिजल्ट्स हैं। मिलियंस में पिछले साल जून में अगर मैं देखूं तो ऑलमोस्ट 6,149 करोड़ का टोटल इनकम दिखाया था, जो कि इस बार देखने को मिल रहा है 6,456 करोड़। यानी कि लॉकडाउन में नेस्ले की मैगी बहुत बिकी है, ऐसा लग रहा है सिचुएशन देख के, बहुत मैगी बिकी है देखिए नेस्ले की। और उसके अलावा अगर मैं देखूं यहाँ पे एक्सपेंसेस में भी इजाफा आपको देखने को मिल रहा है, तो प्रॉफिट पे कैसा असर रहा उसको देखते हैं। अगर प्रॉफिट बिफोर टैक्स देखूं मैं तो ऑलमोस्ट फ्लैट देखने को मिल रहा है, जितना लास्ट ईयर जून में था उतना ही इस साल जून में भी। इतनी मैं कहूँगा खराब सिचुएशन होने के बावजूद भी जो है प्रॉफिट अच्छा, मैं इसको कहूँगा फ्लैट, क्योंकि सारी चीज़ें तो डेढ़ महीना बंद पड़ी थी, सेल जो हुई है वो ज़्यादातर ऑनलाइन ही हुई है। उसके बावजूद देखिए 1360 करोड़ के आसपास लास्ट ईयर था और 1356 करोड़ इस बार भी है। लेकिन अगर प्रॉफिट फॉर द पीरियड देखेंगे तो प्रॉफिट बिफोर टैक्स है, तो आप सीधे सीधे देख रहे हो 900 करोड़ से ये बढ़ के 900 करोड़ से बढ़ के 1012 करोड़, 900 करोड़ से 1012 करोड़ के आसपास ये प्रॉफिट बढ़ा है। बहुत ही अच्छी, बहुत ही पॉजिटिव बात मैं इसको कहूंगा। अब यहाँ पे फोकस करते हैं, देखिए पूरी डिटेल आपने देखी। अर्निंग पर शेयर जो 93 रुपीज के आसपास थी वो 105 रुपए के आसपास होगी। अब नेस्ले इंडिया एक बहुत ही जबरदस्त प्लेयर है एफएमसीजी सेक्टर में और रिजल्ट भी मैं कहूँगा पॉजिटिव मुझे देखने को मिला है। अब अगले स्टॉक की तरफ चलते हैं जो हमारे पास है, आप देखोगे NIIT Technologies. NIIT Technologies में बड़ी तेजी पिछले कुछ टाइम से आप देख पा रहे हो और NIIT Technologies के रिजल्ट भी आज की डेट में भी छः साढ़े छः बजे के आसपास आपको देखने को मिला है। और इस रिजल्ट को देखिए, कंसोलिडेटेड नंबर्स हैं और फिगर इसकी भी सारी जो है वो मिलियंस में है, तो मिलियंस में है तो हम आपको करोड़ में कन्वर्ट करके बताएंगे। NIIT Technologies दूसरा शेयर है। अब नंबर्स देखिए, पिछले साल की अगर मैं बात करूं तो 983 करोड़ का रेवेन्यू था जून में और इस बार ये हो गया ऑलमोस्ट 1064 करोड़, बढ़िया इजाफा रेवेन्यू के अंदर। लेकिन अगर प्रॉफिट बिफोर टैक्स को आप देखते हो तो 121 करोड़ से गिर के 108 करोड़ हुआ है, थोड़ा सा कमी जरूर देखने को मिली है प्रॉफिट बिफोर टैक्स में। और अगर मैं यहाँ पे डिटेल देखूं प्रॉफिट फॉर द पीरियड अगर मैं देखूं तो मुझे ये 83 करोड़ के आसपास दिख रहा है, पिछले साल ये था ऑलमोस्ट 90 करोड़ के आसपास। तो थोड़ा सा डिप जरूर देखने को मिल रहा है प्रॉफिटेबिलिटी में। तो ये NIIT Technologies की हम यहाँ पे बात कर रहे थे। और अब ये जो प्रॉफिट फॉर ये कंटिन्यूइंग ऑपरेशन से अगर टोटल कॉम्प्रिहेंसिव इनकम हम यहाँ पे NIIT Technologies की देखें तो वो भी आप देख पा रहे हो कि 83 करोड़ से 105 करोड़ के आसपास हुई है। अब ये NIIT Technologies का रिजल्ट हो गया। अर्निंग पर शेयर आप देख सकते हो सीधे सीधे चौदह रुपए से गिर के बारह रुपए बयासी पैसे तक आ चुका है। अगले स्टॉक को जिसका नाम है UltraTech Cement, बड़ा शेयर UltraTech Cement, सीमेंट की इंडस्ट्री का। जरा नतीजे देखते हैं UltraTech Cement के। देखिए भाई UltraTech Cement इतना बड़ा शेयर है, करोड़ में इसकी डिटेल्स है। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे UltraTech Cement को तो भाई टोटल इनकम आपको ऐसा दिख रहा होगा, पिछले साल तो ग्यारह हजार पांच सौ चौवन करोड़ थी, लेकिन इस बार बड़ी गिरावट सीधे सीधे सात हजार नौ सौ बारह करोड़ होगी। बड़ी गिरावट में इसको कहूंगा टोटल इनकम में। और प्रॉफिट फॉर द पीरियड अगर मैं देखूं, net profit for the period, तो बारह सौ अस्सी करोड़ से गिर के सेवन नाइंटी सिक्स करोड़ हो गया। तो प्रॉफिट में भी बड़ा डिप यहाँ पे UltraTech Cement में देखने को मिल रहा है, बड़ा झटका मैं कहूंगा। तो शेयर पे असर आज ही पड़ गया था इसके। और ओवरऑल अगर आप देखो अर्निंग पर शेयर चौवालीस रुपए से गिर के सत्ताईस रुपए के पास आ गया UltraTech Cement. अब अगले स्टॉक की तरफ चलते हैं जिसका नाम है देखिए IDBI Bank, यानी कि ये बैंक है एलआईसी का बैंक। अगर इनकम के हिसाब से देखते हो IDBI Bank को, ये कंसोलिडेटेड रिजल्ट है देखिए, तो ये नंबर लैक्स में है, UltraTech Cement में वो करोड़ में थे। तो 59 करोड़ की टोटल इनकम पिछले साल भी थी, इस बार भी 59 करोड़ की है। प्रॉफिट को अगर देखते हो तो प्रॉफिट आपका हो गया ऑपरेटिंग प्रॉफिट जो मुझे देखने को मिल रहा है नाइन, नाइन करोड़ से 13 करोड़ के आसपास बड़ा इजाफा देखने को मिल रहा है। और ओवरऑल अगर नेट प्रॉफिट को देखा जाए तो सीधे सीधे लॉस से पॉजिटिविटी की ओर, यानी कि 38 करोड़ का लॉस और इस बार एक करोड़ साठ लाख का प्रॉफिट, मतलब पांच रुपए का अर्निंग पर शेयर जो लॉस में था वो अर्निंग पर शेयर देखिए अभी पॉजिटिव में आ गया पंद्रह पैसे के आसपास। तो बढ़िया नतीजा मैं कहूंगा। और एनपीए को जरा देखते हैं, एनपीए में क्या डिटेल्स रही है। और अगर एनपीए के रेशियो को देखिए यहाँ पे अगले उसमें देखते हैं, एनपीए में देखिए ये 29% से गिर के 26% और 8% से नेट एनपीए का परसेंटेज देखिए कितना हो गया 3%, मतलब काफी पॉजिटिव एनपीए में भी देखने को मिली है IDBI Bank के। अब IDFC FIRST Bank का नतीजे देखते हैं, इसके नतीजे कैसे रहे देखिए, ये कंसोलिडेटेड देखिए नतीजे आपके सामने आएंगे। और यहाँ पे ये सारे नंबर लाख में है। पिछले साल जून की अगर मैं बात करूँ IDFC FIRST Bank का तो ऑलमोस्ट 4103 करोड़ के टोटल इनकम यहाँ पे इसने दिखाई थी, जो कि इस बार 4316 करोड़ बढ़ती हुई टोटल इनकम। अच्छी बात है भाई, पॉजिटिव बात है। लेकिन एक्सपेंसेस भी बढ़े हैं, कंपनी ने प्रोविजंस भी निकाल रखे होंगे कोविड नाइन्टीन कंटिजेंसी प्लान के तहत। और उसके अगर आप सारी चीज़ आप देखोगे तो नेट प्रॉफिट अगर मैं देखूं तो 93 करोड़ का नेट प्रॉफिट है, जो कि पिछले साल आईडीबीएफसी बैंक ने, IDFC FIRST Bank ने मैं कहूंगा कितना 617 करोड़ का लॉस दिखा था और इस बार 93 करोड़ का प्रॉफिट दिखा है। और अर्निंग पर शेयर पे आप सीधे सीधे असर देख सकते हो कितना पड़ा है। अर्निंग पर शेयर जो कि 1.29 रुपीज का लॉस में था, इस बार पॉजिटिव में आ चुका है और पिछले क्वार्टर में भी पॉजिटिव ही था। और नेट एनपीए और ग्रॉस एनपीए की जब परसेंटेज की बात आती है तो देखिए 2.66 परसेंट से 1.99 परसेंट और अगर ये ग्रॉस एनपीए नेट एनपीए 1.35 परसेंट से 0.51 परसेंट, तो पॉजिटिविटी एनपीए की परसेंटेज में भी देखने को मिली है। अब Yes Bank के नतीजे सामने आए भाई, जरा Yes Bank को भी देख लेते हैं। काफी चर्चाओं का विषय जरूर बना रहा है Yes Bank. तो Yes Bank के शेयर को अगर आप देखोगे तो टोटल इनकम देखिए सीधे सीधे ये कंसोलिडेटेड नंबर है। टोटल इनकम पिछले साल जून में इसने 9,105 करोड़ की दिखाई थी, 9,105 करोड़, जो कि अभी मैं देख पा रहा हूं कितनी है, 6,122 करोड़। तो टोटल इनकम में ऑलरेडी बड़ी गिरावट मैं Yes Bank के शेयर में देख पा रहा हूं। अब Yes Bank के शेयर में काफ़ी हलचल आई, एसबीआई ने बचाया इसको, अभी बीच में एफपीओ फिर से लेके आया, फॉलो फॉलो पब्लिक ऑफरिंग। उसके अलावा देखिए यहाँ पे कई बार इसने पहले भी क्यूआईपीज अनाउंस किए हैं। नेट प्रॉफिट अगर ओवरऑल देखा जाए तो 95 करोड़ का लास्ट ईयर था, इस बार मात्र 34 करोड़ का प्रॉफिट Yes Bank ने दिखाया है, जो यहाँ पे देखने को मिल रहा है। बात करते हैं एनपीए की परसेंटेज की, तो वो आप देख के चौंक जाओगे, आप कहोगे ये हो क्या रहा है। पांच परसेंट लास्ट ईयर दिखाया था जून में और इस बार सत्रह परसेंट चला गया ग्रॉस एनपीए का परसेंटेज। नेट एनपीए के परसेंटेज की अगर मैं बात करूं तो 2.91 परसेंट से 4.96 परसेंट तक चला गया नेट एनपीए का परसेंटेज। तो काफी बड़ा झटका मैं कहूंगा ये एनपीए में लगा है। बैंकों को देखिए एनपीए में झटका लग रहा है, लेकिन अब मैं टेक्निकल पे आपको लेके चलूंगा और एक एक करके थोड़ा सा कुछ शेयर्स को देखते हैं टेक्निकल चार्ट्स पे भी। स्टार्ट करूंगा नेस्ले इंडिया से। नेस्ले काफी इंपॉर्टेंट शेयर है और आपने देखा होगा पिछले कुछ टाइम में बड़ी तेजी देखने को मिली। मैगी खूब बिकी है भाई, मैगी लॉकडाउन में लोगों ने खूब खाई है। अब नेस्ले इंडिया के शेयर को आप देखोगे तो मंथली पे आप कहोगे क्या जबरदस्त शेयर है, कितना जबरदस्त रिटर्न इसने पास्ट में दिया डेफिनेटली। लेकिन अप्रैल मार्च मार्च के महीने की गिरावट के बाद जो रिकवरी 12,000 के लेवल से अगले महीने 18,000 के लेवल तक जाना, आपको 50% रिटर्न देना और फिर इतनी बड़ी करेक्शन आपको पिछले तीन महीनों से मैं कहूँगा करेक्शन देखने को मिल रही है। कब ये करेक्शन रिजॉल्व होगी, क्या ये करेक्शन रिजॉल्व हो रही है? देखिए ये बड़ी करेक्शन है और धीरे धीरे करके आपको अभी बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट, और मुझे लगता है कि नेस्ले इंडिया बड़ी छलांग, लंबी छलांग कभी भी लगा सकता है आने वाले टाइम पे, क्योंकि यहाँ पे प्राइस ऑलरेडी देखिए स्लिप हो चुका है। प्राइस ने अच्छा खासा जंप लेके ये एरिया ऑल टाइम हाई के पास का एरिया काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है इसके लिए। अभी वीकली पे कंसोलिडेट कर रहा है 16,000 से 18,000 की रेंज, तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। और अब स्ट्रॉन्ग सपोर्ट 16,000 की रेंज में अवेलेबल है नेस्ले के लिए। तो नेस्ले के अलावा वीकली में मैं कहूँगा बहुत ही इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर यहाँ पे देखने को मिल रहा है। लेकिन याद रहे अभी ये लेवल आपका स्टॉप लॉस होना चाहिए और एंट्री थोड़ा सा ऊपर ये इन हाइज को पार करे तभी करे तो ज़्यादा बेटर सिचुएशन रहेगी, क्योंकि अब ये नई लंबी छलांग लगाएगा। जब भी एक रेंज को पार करते हैं तो अगली सीढ़ी, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो कि बारह हज़ार की जब इस रेंज को पार किया गया था तो किस तरीके से ग्यारह हज़ार पाँच सौ के आसपास की कितनी लंबी रैली दिखाई थी, और वैसी अब अगली रैली का टाइम नेस्ले इंडिया में भी आ रहा है। चलिए वाइंड अप करता हूँ इस वीडियो को, और बहुत सारे Stocks के रिजल्ट यहाँ पे कवर हमने किए, NIIT Technologies, Nestle India, Yes Bank, IDFC First Bank, UltraTech Cement. और उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। Thank you, thank you for watching the video.